क्या आपको पता है सहजन को मिराकल ट्री भी बोलते हैं, इसके बड़े सारे मेडिसिनल बेनिफिट्स के कारण। इस वीडियो में मैं आपको ये पौधा बीज से ग्रो करना बताऊंगी। वैसे तो इसे कटिंग से बड़े आराम से ग्रो करा जा सकता है, लेकिन पौधे को बीज से ग्रो करने का अपना अलग ही मजा है। मैं आपको कंप्लीट अपडेट भी दिखाऊंगी, इसलिए आखिर तक बने रहिएगा। चलिए फिर शुरुआत करते हैं बीजों को लगाने के प्रोसेस से। Moringa के सीड कुछ इस तरीके के होते हैं। ये बड़े आसानी से आपको लोकल सीड स्टोर पे या फिर ऑनलाइन मिल जाएंगे। बीजों को ग्रो करने के लिए सबसे पहले तो मिट्टी तैयार कर लेते हैं। मिट्टी में दो चीज़ें ज़रूर मिक्स करिएगा। सबसे पहला नीम खली, इससे नया पौधा इंसेक्ट, निमेटोड्स और फंगस से बचा हुआ रहता है। नीम खली ना हो तो आप थोड़ा टर्मरिक भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हल्दी नीम खली जितना इफेक्टिव नहीं होता। और दूसरी चीज़ है कॉम्पोस्ट। आप कोई भी कंपोस्ट यूज़ करिए, ये नए ग्रो होने वाले पौधे को न्यूट्रिएंट सप्लाई करते हैं, जिससे वो स्ट्रॉन्ग ग्रो हो पाएगा। मैंने टेराकोटा पॉट लिया है। सबसे पहले तो ड्रेनेज होल पे एक पेबल रख देंगे और फिर गमले में सॉइल मिक्स भर देंगे। अच्छे सीड जर्मिनेशन के लिए अब यहाँ पे एक ट्रिक है, आपको मिट्टी को लेवल करके बीच में एक होल बनाना है। इस होल में आप Cocopeat डाल दीजिए। लगभग दो सेंटीमीटर लेयर होनी चाहिए Cocopeat की, और इस Cocopeat वाले लेयर में आपको बीजों को लगाना है। Cocopeat के कारण ग्रो होते हुए बीजों को अप्रोप्रिएट अमाउंट में मॉइस्चर मिलता रहता है और ह्यूमिडिटी भी बनी रहती है, जो moringa के ग्रो होते हुए सीड्स के लिए काफ़ी ज़रूरी है। बीजों को लगाने के बाद पानी ज़रूर डाल दीजिएगा और इस गमले को आप बाहर ही रखिएगा। दस से पंद्रह दिन तक लग जाते हैं सीड्स को जर्मिनेट होने में। ये कम्प्लीटली डिपेंड करता है आपकी तरफ की ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर पे। जब ये पौधा ग्रो होता है बड़ा क्यूट सा लगता है। अभी इसे रिपोर्ट नहीं करेंगे, थोड़ा और ग्रो होने देंगे। अब ये पौधा रिपोर्टिंग के लिए बिल्कुल तैयार है। इसे मैं रिपोर्ट करूंगी इस ग्रो बैग में। ये चौदह बाय चौदह का है। ग्रो बैग को लगभग पाँच इंच तक मिट्टी से भर देंगे। फिर मिट्टी के ऊपर हम डालेंगे नीम खली, वर्मी कॉम्पोस्ट और सूखा हुआ केले का छिलका। फ्रेंड्स, केले के छिलके का पाउडर ज़्यादा बेहतर होता है, लेकिन मैं बड़े पौधों में केले का छिलका ही डायरेक्टली यूज़ कर देती हूँ, क्योंकि पाउडर बनाना थोड़ा मेहनत वाला काम है। इस लेयर के ऊपर वापस तीन से चार इंचेस मिट्टी का लेयर डाल देंगे और उसके बाद हम इसमें अपने पौधे को लगा देंगे। वैसे आपको गमले से पौधे को निकालने का ट्रिक तो पता है ना, गमले को हर तरफ से आप थोड़ा थपथपाइएगा तो गमला रूट बॉल को छोड़ देता है और रूट बॉल बड़े आसानी से आपके हाथों में आ जाएगा।
पौधे को लगाने के बाद पानी ज़रूर डाल दीजिएगा और moringa आउटडोर प्लांट है इसलिए गमले को बाहर ही रखिएगा। जल्द ही मैं moringa पे एक डिटेल केयर इंस्ट्रक्शन वीडियो बनाऊंगी। बने रहिएगा PRAKRITI's Garden के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करके। फिर मिलूंगी आपसे अपने अगले वीडियो में। ख्याल रखिएगा अपना, ख्याल रखिएगा मदर नेचर का। Bye friends, take care, happy gardening, green earth, healthy earth, happy earth.